राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है जवाब। पिछले पंद्रह मिनट से निर्मला जी फोन पर अपनी बेटी से बातें कर रही थी। सुनंदा कमरे में आकर चाय का कप टेबल पर रख गई, पर निर्मला जी की बातें थी कि खत्म ही नहीं हो रही थी। सुनंदा वापस रसोई में आ गई और अपना कप लेकर बाहर सोफे पर आकर बैठ गई। थोड़ी देर पहले तक सासू माँ रसोई में आकर खुशी खुशी बता रही थी कि क्या क्या बनाना है, लेकिन सुनंदा के एक सवाल ने सब कुछ पलट कर रख दिया और उस एक सवाल के कारण काफी हंगामा हो गया और निर्मला जी ने सुनंदा को बहुत कुछ सुना दिया। सुनंदा ने आज उन्हें सच का आईना दिखा ही दिया। पर कई बार ऐसा होता है कि इंसान खुद ही गलती करता है और अपनी गलती मानता भी नहीं। बस वही हाल निर्मला जी का था। पिछले दो दिन से निर्मला जी क्या बनाना है, कितना बनाना है, बस समझाई जा रही थी। आखिर निर्मला जी इस घर की मुखिया जो ठहरी, उनके इस घर में उनका बेटा पवन, बहू सुनंदा और उनके दो बच्चे सुनय और निधि रहते हैं। वही छोटा बेटा सचिन अपनी नौकरी का बहाना करके पत्नी सुनीता और बेटी अवनी के साथ इसी शहर में कुछ ही दूरी पर रहता है। एक बेटी है गरिमा, जिसकी शादी हो चुकी है और वो अपने ससुराल वालों के साथ इसी शहर में रहती है। अब आते हैं असल मुद्दे पर। कल शीतलाष्टमी है। इस दिन सब लोग ठंडा खाना ही खाते हैं। इस कारण घर के सभी सदस्य कल ठंडा खाना ही खाएंगे। इसीलिए कल के खाने की तैयारी आज ही करनी थी। अब कल का दोनों वक्त का खाना, साथ ही आज का खाना, कुल मिलाकर तीन वक्त का खाना बनाना था। और खाने में भी कम वैरायटी नहीं, बल्कि बहुत सारी चीजें बनती थी। दो तरह की सब्जी, पुए पूड़ी, दही बड़े, नमकीन, मठरी, मीठे पेड़े, मूंग थाल, गुजिया, दो तीन तरह की चटनियाँ, शक्कर पारे आदि। सूखे सामान के लिए तो एक दिन पहले भट्टी लगी थी। काफी काम फैल चुका था और करने वाली सिर्फ अकेली सुनंदा। पर उस पर भी सबसे बड़ी बात यह है कि खाना सिर्फ इन पांच लोगों का नहीं बनेगा, ननद और देवर के पूरे परिवार के लिए बनेगा। देवर देवरानी की शादी को अभी सात साल हो चुके हैं, पर शीतलाष्टमी पर कभी मदद कराने यहाँ नहीं आती। बस पूजा करने और रीति रिवाज के समय यहाँ आती है और अपनी उपस्थिति दर्ज करा के खा पी कर निकल जाती है।
जाते जाते शाम का खाना भी पैक कराकर ले जाती है। वही ननद की शादी को भी तेरह साल हो चुके हैं, पर निर्मला जी का नियम है कि वो बेटी के घर खाना जरूर भेजती है। ननद के पूरे परिवार के लिए दोनों टाइम का खाना यहाँ से पैक होकर जाता है। इसीलिए ननद रानी को भी शीतलाष्टमी पर ज्यादा मशक्कत नहीं करनी पड़ती। वो तो बस रोटी राब बनाकर रख देती है और उसी से दूसरे दिन दोनों सास बहू पूजा कर लेती है, क्योंकि पता है खाना तो उसके मायके से आ ही जाएगा। अब बची निर्मला जी, हाँ वो रसोई में मदद करने के लिए जरूर आती है, पर थोड़ा उम्र का तकाजा है और थोड़ा सास होने का रौब, इसी कारण मदद कम करती है और ताने ज्यादा मारती है। और सुनंदा सब कुछ सुनकर भी परिवार वालों की खुशी के लिए चुपचाप काम कर लेती थी। लेकिन इस बार सुनंदा की तबीयत ठीक नहीं थी, उसे आए दिन माइग्रेन की शिकायत हो रही थी। कल भी भट्टी चालू थी, लेकिन कल सुनंदा को माइग्रेन की समस्या हो गई, जिस कारण से ज्यादा कुछ बन नहीं पाया। कुछ सूखा सामान बन चुका था, लेकिन अभी भी काफी कुछ सूखा सामान बाकी था। ऊपर से आज ही सारा काम पूरा करना था, क्योंकि सामान पैक होकर ननद के घर जाना था। सुबह सुबह ननद का फोन आया तो सुनंदा से बोली, भाभी खाने में क्या क्या बना लिया? दीदी बहुत सिर दर्द हो रहा है, कल रात को भी माइग्रेन की दवाई खाई थी, आज भी समस्या हो रही है, समझ ही नहीं आ रहा है कि कैसे बनाऊंगी। अगर आप आ जाती तो थोड़ी मदद मिल जाती। सुनंदा ने भी सपाट शब्दों में कहा, अरे भाभी मैं आपकी मदद कराने आऊंगी तो मेरे ससुराल वाले क्या कहेंगे, इससे अच्छा आप छोटी भाभी को फोन कर लो। कहकर ननद ने फटाफट फोन रख दिया। उसकी बात सुनकर सुनंदा को बहुत बुरा लगा, फिर भी उसने हिम्मत करके निर्मला जी से कहा, मम्मी जी मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैं इतने लोगों का खाना अकेले कैसे बना पाऊंगी, आप सुनीता को बोल दीजिए, वो आ जाएगी तो थोड़ी मदद मिल जाएगी। उसकी बात सुनकर निर्मला जी ने कहा, तू कौन सा अकेली खाना बनाती है, मैं भी तो तेरी मदद करती हूँ, ऊपर से तूने मेरी बेटी को भी मदद के लिए बोल दिया, थोड़ी सी भी शर्म नहीं आई तुम्हें, उसके ससुराल वाले क्या सोचेंगे। निर्मला जी की बात सुनकर सुनंदा हैरान रह गई। आज पहली बार ननद से मदद के लिए सवाल क्या किया, उसने इतनी जल्दी अपनी माँ को भी फोन कर दिया, पर फिर भी बोली, मम्मी जी ये सब बाद की बात है, अभी तो आप सुनीता को फोन लगाइए, मैं क्यों फोन करूं, तू खुद ही कर ले।
छोटे ननद और देवर सुहा नहीं रहे तुझे, घर की बड़ी बहू है तू। अरे साल में उनके लिए एक बार बना लेती है तो कोई फर्क थोड़ी ना पड़ता है। सासू माँ भी बड़बड़ाती हुई सोफे पर बैठ गई। आखिर सुनंदा ने ही अपनी देवरानी को फोन किया और जानबूझकर फोन स्पीकर पर रख दिया। सुनीता, तुम आज आ जाती तो ज्यादा अच्छा होता, मेरी थोड़ी मदद हो जाती। मुझे बहुत सिर दर्द हो रहा है, इतने लोगों का खाना शायद मैं नहीं बना पाऊंगी। अरे भाभी, आप पहले फोन करती तो मैं जरूर आ जाती। अभी फिलहाल तो मैं अपने मायके में आई हुई हूँ, यहाँ माँ की तबीयत थोड़ी खराब है, कहकर उसने भी फोन रख दिया, क्योंकि वह जानती थी कि कैसे भी करके सासू माँ सुनंदा से खाना बनवा ही लेंगी। सुनंदा ने सासू माँ की तरफ देखा तो उन्होंने सुनंदा को ही ताना मारते हुए कहा, अरे उसकी माँ की तबीयत खराब होगी तभी नहीं आई, वरना तेरी तरह कामचोर नहीं है वो। अरे मेरी छोटी बहू तो गुणों की खान है। सुनंदा को निर्मला जी की बात बहुत बुरी लग रही थी, इसीलिए उसने साथ ही साथ सुनीता के मम्मी को फोन लगा दिया और उनका फोन भी स्पीकर पर रख दिया। जब उधर से उसकी मम्मी ने फोन उठाया तो सुनंदा ने कहा, नमस्ते आंटी जी, कैसी हैं आप? बस बेटा मैं ठीक हूँ, कल शीतलाष्टमी है तो उसी की तैयारी कर रही हूँ। अच्छा, क्या आप सुनीता से बात करवा सकती है? मुझे कुछ जरूरी काम था। अरे बेटा, सुनीता यहाँ कहाँ? कल शीतलाष्टमी आपके घर में भी तो होता है, तो कितना काम होता है आपको तो पता ही है। मेरी बेटी तो वैसे भी बहुत मेहनती है, हर साल कितना अच्छा अच्छा खाना बनाती है। पिछले साल मैंने मूंग थाल खाया था उसके हाथ का। बस एक निवेदन करती हूँ बेटा, तुम भी तो मेरी बेटी जैसी हो, थोड़ा मेरी बेटी की भी मदद कर दिया करो, वो अकेले इतना कुछ कैसे करेगी। वैसे भी आपकी मम्मी जी का स्वभाव कितना सख्त है। कोई बात नहीं आंटी जी, मैं हूँ ना, बस वो अब आती ही होगी, चलिए आप अपना काम कीजिए। सुनंदा ने फोन रखते ही अपनी सासू माँ की तरफ देखा। निर्मला जी उससे नजरें नहीं मिला पा रही थी। आखिरकार सुनंदा ने कहा, माफ करना मम्मी जी, आप अपने छोटे बच्चों के लिए मुझे दो बातें सुनाती है और वो आपके छोटे बच्चे हमारा इस्तेमाल कर रहे हैं। आप तो समझ जाइए, मैं उन लोगों के लिए खाना नहीं बनाऊंगी, मुझसे जितना बन पड़ेगा मैं अपने परिवार के लिए बनाऊंगी। इसके अलावा मैं किसी भी चीज को हाथ भी नहीं लगाऊंगी। उन लोगों से कह दीजिए कि अपने खाने का बंदोबस्त खुद कर ले।
अरे उस निकम्मी बहू को तो छोड़ो, पर मैं इतने सालों से अपनी बेटी के ससुराल खाना भेज रही हूँ, अगर इस बार नहीं भेजूंगी तो उसके ससुराल वाले क्या सोचेंगे। देखिए मम्मी जी, आपको ननद रानी के घर पर कुछ भिजवाना है तो आप बाजार से सूखा सामान खरीदकर भिजवा दीजिए, पर मैं अब इतने लोगों का खाना नहीं बना पाऊंगी। आखिर मैं भी इंसान हूँ, इन लोगों ने मुझे मुफ्त की नौकरानी ही समझ लिया। अब मैं कुछ नहीं कहूंगी, आप खुद फोन करके उनसे कहेंगी। जब सासू माँ ने देखा कि अब सुनंदा ने भी मन बना लिया है कि उसे अब किसी के सामने नहीं झुकना है और वह गलत भी तो नहीं है, तो अपने आप ही बेटी और बेटे को फोन लगाने चल दी। खैर, सासू माँ थोड़ी देर बाद हॉल में आई और सुनंदा के पास सोफे पर बैठते हुए बोली, बहू एक काम कर, तू रोटियां सेक ले, मैं मीठे चावल और राब बना लेती हूँ, बाकी किसी को कुछ खाना होगा तो बाजार से मंगा लेंगे। कह दिया है मैंने उन लोगों से कि अपना अपना बंदोबस्त कर लो, और रही बात गरिमा का तो सूखा सामान उसके घर भिजवा देंगे, कहकर सासू माँ रसोई में चल दी और पीछे पीछे सुनंदा भी। इस नए बदलाव के साथ आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज प्लीज वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना और इस कहानी पे आपकी क्या राय है हमें comment करके जरूर बताना। धन्यवाद।